हाई दोस्तों वेलकम टू सुवं क्लासेश दोस्तों आप सभी का हिंदी मीडियम के नमबर वन चैनल सुवं क्लासेश में बहुत बहुत स्वाजत है तुम मेरे क्लास 12 के भी द्यारती हूँ मैं प्यू सर जैसा कि आपको लगाता है ट्रांसफार्मर के एक एक टॉपिक के एक धासु वीडियो आपको बता रहा हूँ एक एक रूल की साथ उनको हल करने का जो तरीका आपको मिलना है और इससे है क्या आप आगामी एरफोर्स ने भी तक की परिछाओं के लिए इंपोर्टेंट है तो यह आपका जो सबसे इंपोर्टेंट बात है कि क्लाश 12 के एक जाम में जो आपका एक ट्रांसफार्मेशन आएगा पूरे मार्क्स आपको दिला के रहेगा इसलिए एक एक टॉपिक को समझना आपका काम है यह मत सोचना कि यह हम इसको पढ़के क्या करें पढ़के बहुत कुछ है बस एक बार पढ़ो मायंड में सेट करो एकजाम में आते ही सॉल्व करो यह आपके पास होनी चाहिए खुबी तो इसके लिए चलिए देखते हैं चेंज आप एक्सलामेटरी संटेंस इन्टू असर्टिव संटेंस की यह टॉपिक बहुत इंपोर्टेंट है तो सबसे पहले बच्चे हम बात कर लेते हैं जैसा कि सब को पता है कि संटेंस पांच प्रकार के होते हैं नरेशन में भी मैंने समझाया था क्या असर्टिव इंट्रूगेटिव संटेंस और इंपरिटिव संटेंस इस्कलामेटरी संटेंस और अप्टेटिव संटेंस और उन्ही इन पांच तेंस में से आपका जो है इस्कलामेटरी संटेंस है जिसको हमें चेंज करना है असर्टिव संटेंस में तो बात करें इस्कलामेटरी संटे means the sentence which expresses surprise, which expresses surprise is called an exclamatory sentence, an exclamatory sentence, okay? अब ध्यान दिजिएगा, सबसी इंपोर्टेंट बच्चे बात है कि ऐसा हुआ कि जिसमें आश्यरे ब्यक्त किया जाता है, उसे हम exclamatory sentence कहते हैं, यानि जहां exclamation mark आए, तो exclamation mark जो अप्टेटिब में भी आता है, लेकिन वह इच्छा ब्यक्त होती है, यहां आश्यरे होगा, हम आश्यरे दुख के साथ भी करते हैं, खुसी में भी करते हैं, सवासी देते भी करते हैं, हुरी, वाव, अलोश, ओ, सो सैट, यानि कि हम क्या देख रहे हैं, कि वह ही, यानि आश्यरे करने का तरीका, expression change हो जाता है, लेकिन surprise दोनों situation में होते हैं, तो इस तरीके से, अगर sentence आती हैं, तो उनको हम आपके assertive sentence में कैसे convert करते हैं, कैसे उन्हें हम subject पहले करेंगे, और full stop फिर होगा, यह देखते हैं, देखेंगें, इसमें सबसे पहले आपको मैं बता हूँ, कि sentence क्या होते हैं, एक elementary sentence होता है, जो how और what of, I of ही हो सकता, M ही हो सकता है, क्योंकि वह आग सकता है, इस टाइप का, सिकेंड टाइप आपका हो सकता है, क्यों सर्प्राइजिंग हो, जो मैंने अभी अभी बोला, आश्यर सूचक सब दोसमें हो, अलोश, रे, वाव, अभा, यह वर्ड आये हो, तो कैसे हम उन्होंने assertive में convert करेंगे, एक यह भी होता है, कि अगर ओव रखिएगा, कि करना कुछ नहीं है, how, यदि हमारा क्या हो, exclamatory sentence, यदि exclamatory sentence, exclamatory sentence, how, या, what, a, what, a, and, से सुरू हो, ठीक है, से सुरू हो, तो assertive बनाती समय, इसे sentence के subject और verb से सुरू करते हैं, सब्जेक्ट और वर्व से सुरू करते हैं, अगर, तोस्तों, अगर आप 2022 की बोट पर इच्छाम पेपर दोगे, और अगर आप UP वोट की student हो, तो आप सभी के लिए बहुत बड़ी गुट्टी हुश है, अगर, जो इंडिया का सबसे नंबर वन लर्निंग प्लेटफॉर्म है, पूरे इंडिया का, अब UP वोट student की तयारी कराने आ चुका है, अब अनगरेमी पर, आप क्लास 9 से 12 तक की UP वोट की सभी subject की तयारी कर सकते हो, जितने भी student डेक रहे हैं, उनको बता दूँ, अभी आ आप अनगरेमी पर, उत्तर प्रदेश बोट के लिए free classes चलाई जा रही हैं, और सबसे important बात है, यहाँ पर आप बिल्कुल free में test भी दे सकते हो, जिससे आप पता कर सकते हो, कितने chapters आपके तयार हो चुके हैं, और यह Hindi और English, दोनों medium student के लिए आ चुका है, और सबसे important बा होगे, तो आपके पूरे fees से 10% discount आपको तुरन मिल जागा, तो जितने भी student देख रहे हैं, आज ही anacademy app डाउनलोड करो, वहाँ पर उत्तर प्रदेश बोट के सभी विश्योकर त्यारी आप सुरू करें, हेल्पिंग और बेंगे subject के साथ, मेन और मैं तो मेने subject के बाद जितना बचा होगा, example अभी आप देखिएगा, और उसे सुरू करते हैं, ओके, देखो, आप सोच रहे हैं कि यह क्या है, यह है, आप सीखो, देखो कैसे बन रहा है, अगर मेरा बताया हुआ example आपके समझ में नव आए, तो comment box में comment जरूर करना सर यह कैसे बनाए, लेकिन मुझी अपने बच्चों पे और अपने बताने के तरीके पे यह 100% विश्वास है, कि यह जो एजामपन में बताऊंगा, वो बच्चे सब इसको हल करके दिखा देंगे, बस थोड़ा साथ ध्यान तो देदो, त sentence के subject वो word से शुरू करते हैं, यानि कि आपका जो यह मान लो, एक्जामपन हम दे रहे हैं, कि यह थी, ओके, आपको अगर आ गया, कि how, how, fearful, how fearful, the snake is, how fearful, the snake is, the snake is, ओके, यह sentence आता है, अब हमें, यह हम क्या देख रहे हैं, how से शुरू होने पर, इक्सलामेशन मार्क होने पर हमारा क्या कहलाता है, एक्सक्लामेटरी कहलाता है, तो how fearful, the snake is, साब कितना डराहुना है, तो साब कितना डराहुना है, यह interrogative में बदलना है, नहीं, इसको assertive करना है, हमारा एक्सलमेटरी को किस में चिंच करना है assertive में तो करना क्या है आपको सबसे बड़ी बात मैंने कहा कि यदि accelerator sentence how या what और से शुरू हो तो जब assertive आप बनाऊगी आपको करना का sentence में जो subject है और verb है उसको पहले लिखना है तो हम यहाँ क्या देख रहे हैं हाउ के बाद adjective other snake is work के पहले subject साप है तो यह subject और work पहले लिख लेए subject के बाद जितना होगा पहले हम लिख लेएगे उसको लिखते हैं तो यहाँ पहले आएगा the capital हो गया the snake is the snake is इतना हो गया अब क्या करना है जो यहाँ हाउ है या वाट अ है उसको आपको वेरी में change करके यह adjective लिख कर fully stop लगा देना है ठीक है यानि कि क्या करना है तथा हाउ वाट अ के अस्थान पर वाट अ के अस्थान पर वेरी का प्रियोग करते हुए वेरी का प्रियोग करते हुए अंत में full stop कर देते हैं अंत में full stop full stop लगा देते हैं ओके यह rule रहा हमारा इसको change करने का ठीक है तो चलिए पहले उस word subject और word को आपनी किया how can we अब होगा वेरी में वेरी फियर फूल वेरी फियर फूल ओके तो यह रहा अब फूलिश टॉप असर्टिब किस पहचान है यह how fearful दे इसने की साब कितना डरावना है ने इसने की वेरी फियर वेरी फियर फूल साब बहुत डरावना है यानि क्या कि संटेंस तो चेंज हो गया क्या उसका अर्थ वदला नहीं वदला तो यही है आपका ट्रांसफार्मेशन यानि जिस प्रकार का एक एक संटेंस को हम चेंज करना सिखा रहे हैं आप देखो जैसे जैसे वीडियो आगे बढ़ेगी एक से एक इंट्रेस्टिंग टॉपिक आपके पास आएगी एक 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 जामपल आपकी अच्छे अच्छे मिलेंगे और जितने एक जामपल आज सिखोगे प्रैक्टिस लख लेना आपने पास हल करना मैं 100% कहा रहा हूँ मेरे होनहार ये भी विद्यार थी उसे हल करके एदम यूँ चुठकियों में कर देंगे तो देखो ऐसे एचे एक अच्छे वाटर का भी एक एक जामपल ले लेते हैं देखो इसकलामेटरिया है ठीक है वाटर वाटर्फुल वाटर्फुल सीन यहाँ एक बात कर लेते हैं एक चीज में यह समझाना चाह रहा था देखो यह क्लियर भी हो जाता है असर्टिव चेंज करना है क्योंकि कभी बच्ची यह प्रस कर सकते हैं ठीक है क्या कि अगर आप देख रहे हैं इसमें एड्जेक्टिव है आयाई नाउन बलेंग सबजेक्ट वर्ब नहीं दिख रहा है ऐसे सिच्वेशन में हम वहाँ जब असर्टिव चेंज करते हैं तो इट और सबजेक्ट इट लेते हैं वर्ब इजी और भावनसार वाज भी ले सकते हैं जैसा हो वर्ब ले लेंगे भावनसार उसके बाद वाटर को वेरी में चेंज करके पूरा ये वर्ड लिख जाएंगा कब जब हमारा सबजेक्ट न हो तो लेकिन अगर यही होता कि वाटर वाटर वंडर्फूल या वाटर ब्यूटिफूल बिल्डिंग दो ताज इज रहता कि दो ताज इज या ताज महल इज तो पहले हम लिखते कि ताज महल इज हो जाता अब फिर वाटर को वेरी में चेंज करते हैं लेकिन सबजेक्ट न होने पे यहाँ पे सबजेक्ट वर्ब नहीं है तो हम इट इज का प्रियोग करते हैं क्या हो जाएगा इट इज वाटर किस में कनवाट होगा वाटर किस में कनवाट होगा वेरी में कनवाट होगा ओके इट इज वेरी वंडर्फुल साइट इट इज वेरी वंडर्फुल साइट इस सीन है fully stop कर देंगे क्योंकि assertive का क्या है कि subject और fully stop तो मेरे वियारे विद्यार सी हूँ यह आपका रहा exclamatory और यह रहा आपका assertive कभी आपको यह इटीज दिखे तो आप क्या करना यह वाट करके पूरा लिख देना और exclamation लगा देना कब जब assertive exclamatory बनाने को कहें तब ओके अब हम देखते हैं किसको आपकी अगले type के यानि exclamatory sentence में जब surprising word आ जाए ठीक है यदी alosh यदी क्या आ जाए alosh रे alosh रे वाव वाव अहा अहा ओ ऐसे आए exclamation करके ओ यानि तुरंत बाद आ जाए ठीक है व्रावो व्रावो ओके आ जाए आ जाए तो क्या करना है इनको हटा देना है assertive sentence में आ जाए तो इन्हें हटा कर इनके अस्थान पर इनके अस्थान पर क्या करना है लिखना है आपको इट इज मैटर आफ शारो लिखोगे अगर दुख क्यान होती रहेगी अगर खुसी का रहेगा तो जुआय लिखोगे प्रसंसा का रहेगा तो रभू है तो प्रेज लिखोगे तीक है गुड है वेंस आजा है सर्प्राइज लिखोगे तीन बातों का ख्याल करना कि अगर दुख सूचक सर्प्राइजिंग वर्ड आया जिसे अलोश तो इट इज मैटर आफ सारो अगर खुसी का आया है वाव तो यहाँ पे इज मैटर आफ जुआय लिखना है ब्रावो वेल ड़न इज मैटर आफ प्रेज तो अगर ऐसे आते हैं तो यह हट जाएंगी जब असर्की बनेगा तो जो सर्प्राइज करने वाले वर्ड उन्हें हटा देंगे ठीक उसी के अस्थान पे हमको यह वर्ड यूज करना है इज मैटर आफ सारो या सारो के जगर जब आफ प्रेज उनके भाव अनुसार यह नहीं के पूरा लिख दें या जहाँ दुख होँआ खूसी लिख दें नहीं तिक है क्या करते हैं लिखते हैं लिखते हैं उसके बाद करना क्या है उसके बाद बैट लगा कर बैट लगा कर sentence को लिख लेते हैं sentence को लिख लेते हैं ठीक है यह ध्यान देना बहुत simple है बस जिस वच्चे दो rule के साथ साथ example भी हम दे रहे हैं आप जो rule सुन रहे हों नहीं लिख पा रहे हैं आप लोग तो इसे देख कर भी लिख सकते हैं वैसे तो आप मेरी हवास सुनकर ही आप लिख ले रहे होंगे, क्योंकि मैं बार-बार कह रहा हूँ, मुझे अपने विद्यारतियों पर बिस्वास, लेकिन एक बात की बहुत थोड़ी सी, कम यो तो कमेंट बॉक्स में यह नहीं पूछते हैं, सर यह कैसे हुआ, इसको भी थ मंज में आए, हम आपके लिए ही अच्छा कर रहे हैं, क्योंकि आपको हम पढ़ाएंगे, आप अच्छे बनोगे, तो ही हम हमारा नाम होगा, तो हम मेहनत कर रहे हैं, लेकिन प्रयास आपको तो पूरा का पूरा करना ही पड़ेगा बच्चे, यह याद रहे हैं, जितना हम आपको समझाने कोशिज कर उसकी दोगनी महनस से आप उससे समझने की कोशिज करनी होगी नव आए जितनी बार पूछेंगे हम आपको जरूर बताएंगे तो चले एक्जामपल देख लेते इसके लिए तो यह हमारा एक्सलमेटरी है क्या अलोश कितने दुख की बात है सीन डाइट वो मर गई सो यंग इस युवा अवस्था में ही कितने दुख की बात है वो इस युवा अवस्था में ही मर गई यानि कि अब आपको करना क्या है इसको चेंज करना है किसमे औसर्टिब सेंटेंस में तो अभी तक जिस तरीके से आप समझ रहे हो अभी अंत तक समझो अभी बहुत सी अच्छी टॉपिक आ रही है और आप हमको पूरा यकीन हो रहा है कि सीख रहे हो कि हाँ वा चैंज करने का तरीका हमको आ गया तो एकदम आएगा ऐसे ही पढ़ते रहो देखो तो अलासी डाइट सो यंग अरी दुख की बात है वो इतनी युवास्था में मर गई करना कुछ नहीं है सर्प्राइजिंग वड आने पे जब भी असर्टी बनाओगे ठीक उसको ही हटा दो बस अलास हटा ओ दुख सूचा के लिखना क्या है कि इसके अस्थान पे करन है इट इज मैटर आफ दुख का है तो सारो अब उसके बाद लगाना है दैट और इस संटीज को कॉपी कर लेना है सी डाइड सो यंग सी डाइड सो यंग वो इस इवावस्था में ही मर गई कितने दुख की बात है कि वो इवावस्था में ही मर गई यानि कि आपने जो भाव यहां पे था वो मर गई उसी भाव को आपने पूरा एक्स्प्लेइन करके लिख दिया तो यह क्या हुआ इक्सलामेट्री से बन गया हमारा असर्टिम लेकिन क्या आपका यह संटेंस का ज तो अब अगले रूल की तरफ बढ़ते हैं नेक्स्ट रूल जो है आपका बहुत ही सूपर डूपर इंपॉर्टेंट समझे लो क्योंकि इस दोनों के बारे में आप अक्सर नरेशन तक में भी हल कर लेते हो लेकिन यह जो संटेंस आ रहा है यह होता है स्लामेट्रियल यह स हम को देखने को मिलता है तो इनको चींज करने का तरीका है वो भी देखिएगा क्या कि यदि इक्सलामिक्री संटेंस मी यदि इसक्लामेट्रियद Igni sentence में, यह दिक्सलमेटरी, sentence में, क्या हो, ओ आजाए, क्या आजाए, ओ, इसके तुरंद बाद एक्सलमेशन नहीं होगा, अंत में होगा, ओ, ओ, और आपका, if, if only, if only आजाए, और क्या आजाए, उड, उड, आजाए, आ, जाए, तो, आजाए, तो, इन्हें हटाकर, इन्हें हटाकर, I wish that कर देते हैं, I wish that कर देते हैं, और बाकी जो sentence होगा, जेओं का, तेओं होगा, समझ में आया, तो देखो, करना क्या है आपको, यह हमारा रहा, exclamatory sentence, ध्यान दिजिएगा, क्या करना है आपको, अब आप लिखोग, मैं एक sentence देता हूँ, अगर उसमें, इस्टार्टिंग में, if only, would that हो, या, ओ से सुरूओ, या, ओ से सुरूओ, लेकिन, उनके तुरंद बाद, exclamation न होकर, अंत में, exclamation मार्क हो, ऐसे sentence में, हम अपनी च्छाओं को ब्यक्त कर रहे होते हैं, इसलिए, वहाँ पर इन वर्ड को हटा कर, हम I wish that का प्रियोग करते हैं, ठीक है, तो हम चलिए लिखते हैं यहाँ पर, if only, if only, I could see my mother, see my mother now, see my mother now, यदि मैं एक बार, अपनी मा को दीख लेता, हरी, एक बार मैं अपनी मा को दीख लेता हैं, आश्र के साथ हम सोच रहे हैं, इसका मतलब यहाँ पर, क्या, exclamatory की वरिभासा है कि surprise होना, तो अगर कोई ही बास surprise के साथ कहते हैं, तो वो exclamatory हमें इसे convert किसमें करना है, assertive sentence में, तो क्या करेंगे, करेंगे तुरंथ हम आपके assertive में, क्या, if only को हटाईए, करिए I wish that, I wish that I could, I could see my mother, बाकी को copy करना है बाबू, mother, now, ant, man, full staff, क्योंकि है, assertive में convert हुआ, तो एक और आपको ऐसे jump column लेते हैं, देखिएगा ध्यान से, उड़ का ले लेते हैं, चलिए, कह रहे हैं तो, would that, would that they were safe, they were safe, okay, would that they were safe, last week's mission है, इसे convert करना है, किसमें, assertive में, लेकिन, इस sentence को मैं नहीं change करूँगा, आप करेंगे, और comment box में, जिनके, जल्दी से जल्दी, क्या होंगे, इसके change होंगे, उनके तुरंट likes हम जरूर देंगे, जिनका sentence एकदम सही होगा, और last में, हम इसका आपको perfect देंगे, समझ जाएगे, जिसका हमने like किया है, उसका sentence उसने सही बनाया है, तो आपने rule और एक-एक sentence को बनाने का तरीका सिखा, तो मेरे प्यारे विद्यारतियों, जिस तरीके की मेहनत आप कर रहे हो, उसी तरीके की मेहनत के साथ एक-एक topic आप समझते रहो, और आपका हमेशा best होता रहेगा, तो मेरे प्यारे विद्यारतियों, यदि ये आज की व द्यारतियों अब तो आप हमारे इस सुहन क्लासेश के चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और इससे वेल आइकन प्रेस करना न भूले क्योंकि बार बार कह रहे हैं कि आपकी वीडियो की नोटिफिकेशन थोड़ा सा भी चूख हुआ तो कोई भी टॉपिक मिस हुआ तो आगे की लेशन आपको समझ में नहीं आने वाली तो ऐसी गलती नहीं करना है तब तक के लिए गुड़ लग